हेलो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का तहे दिल से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल टीपी हेल्थ फंडा पर दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रागन फ्रूट के बेनिफिट्स के बारे में लेकिन उससे पहले आप में से जो लोग इसका नाम पहली बार सुन रहे हैं उनके लिए यह जाना भी ज़रूरी है कि आखी ड्रागन फ्रूट है क्या एक्चुली ड्रागन फ्रूट का साइन्टिफिक नेम है हाईलो सीरियस अंडाटस बट इसके रंग रूप को देखते हुए इसे ड्रागन फ्रूट का नाम दिया गया ड्रागन फ्रूट साउथ अमेरिका में पाया जाता है ये एक किस्प की बेल पर लगने वाला फ्रूट है ड्रागन फ्रूट दो प्रकार को होता है सफेद गूदे वाला और लाल गूदे वाला इसका उपयोग सलाद मुरब्बा शेक और जेली बना कर किया जा सकता है ये फ्रूट हमें हेल्दी रखने के साथ साथ कुछ शारीरिक समस्याओं से उबरने में भी हमारी हेल्प कर सकता है तो देर किस बात की चलिए जानते हैं ड्रागन फ्रूट के सब भी बेनिफिट्स के बारे में ड्रागन फ्रूट के फायदे दोस्तों ड्रागन फ्रूट में नेचुरल अंटि आक्सिडन इफेक्ट के साथ साथ फ्लेवनोईट्स, फिनॉलिक एसिट, एसकाबिक एसिट और फायवर होता है ये सभी अलिमेंट ब्लड में शुगर की मात्रा को कंट्रोल करने में हेल्प कर सकते हैं वहीं जिन लोगों को ड्रागन फ्रूट का इंटेक ड्रागन फ्रूट के बेनेफेट्स हमारे हार्ट के लिए ड्रागन फ्रूट के सबसे खतनाक रोगों में से एक है कुछ मामलों में ये हार्ट डिजीज का कारण भी बन सकती है ड्रागन फ्रूट के कारण हार्ट डिजीज होने के पीछे शरीड में ऑक्सिडेसिव इस्ट्रेस का बढ़ता प्रभाव भी एक वज़े होता है ऐसे में एंटी ऑक्सिडेंट गुडों से भरपूर फ्रूट्स एंड वेजटेबल्स खाने की सला दी जाती है और ऐसे ही फ्रूट्स में ड्रागन फ्रूट का नाम भी शामिल है ड्रागन फ्रूट बेटा लाइन्स, पॉली फिनॉल्स एंड एसकाबिक एसिड जैसे एफेक्टिव एंटी ऑक्सिडेंट से भरपूर होता है जिसकी वज़े से ये ऑक्सिडेसिव इस्ट्रेस के एफेक्ट को कम करके हार्ट को सुरक्षित रखने में हेल्प कर सकता है ड्रागन फ्रूट के फायदे कैंसर में आराम पाने में भी देखे गए हैं इसमें एंटी टूमर, एंटी ऑक्सिडेंट एंटी इंफ्लेमेटरी गुड देखे गए हैं साथ ही इस पर किये गए research में भी पाया गया है कि dragon fruit में पाये जाने वाले ये खास good women's को breast cancer से बचाने में भी help कर सकते हैं dragon fruit खाने के फाइदों में cholesterol को control रखना भी शामिल है क्योंकि body में cholesterol का बढ़ना कई गंभीर बीमारियों की वज़े बन सकता है जैसे की heart attack and stroke बगरा एक research में बताया गया कि लाल dragon fruit को खाने से total cholesterol Tc, triglyceride Tg and low density lipoprotein LDL-C को कम कर सकता है dragon fruit good cholesterol को increase करने में भी help कर सकता है dragon fruit stomach related problem से आराम दिलाने में सहायक है क्योंकि इसमें मौझूद अलिगो सक्राइड में prebiotic good पाये जाते है इससे digestion system को healthy रखने में काफी help मिल सकती है ये stomach and intestine के अच्छे microbiome को बढ़ावा देते है इससे stomach and intestine दोनों को healthy रखने में मदद मिल सकती है साथी साथ dragon fruit fiber और कई vitamin से भरबूर होता है जो की digestion system को बेहतर बनाने में helpful है dragon fruit का यूज देंगू का उपचार करने में भी सायक साबित हो सकता है इसके लिए dragon fruit के बीच का यूज किया जा सकता है इन seeds के phytochemical में antioxidant and antiviral good पाये जाते है जो देंगू के लक्षनों को कम करने में मदद कर सकते है साथी साथ इसमें मौझूद vitamin C शरीर में प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाता है जिससे बीमारियों से लड़ने में मदद मिलती है गर्भा वस्ता में dragon fruit के फायदे अकसर लोगों के मन में ये सवाल आता होगा कि dragon fruit प्रेगनेंसी में खाना चाहिए या नहीं दोस्तों during pregnancy dragon fruit खाने के फायदे देखे गए हैं गर्भा वस्ता के दोरान शरीर में अनीमिया के कारण खून की कमी होना आमसमस्या है ऐसा शरीर में iron की deficiency की वज़े से भी हो सकता है ऐसे में body में red blood cells की कमी हो जाती है जो की पूरे शरीर में oxygen पहुचाने का काम करते हैं गर्भा वस्ता में अनीमिया कई गंभीर समस्याओं जैसे गर्पात, जन्म के समय शिशु किम्रत, समय से पहले प्रसव और अनी समस्याओं का कारण बन सकता है वहीं dragon fruit में iron की मात्रा पाई जाती है जो कर्बती मेलाओं में अनीमिया की problem को कम करने में help कर सकता है दोस्तों dragon fruit का उप्योग सामानी समय में भी iron की कमी को पूरा करने और अनीमिया से रहात पाने के लिए किया जा सकता है दोस्तों dragon fruit कई और समस्याओं में भी लाबधायक है जैसे कि arthritis यानि की गठिया, asthma, इत्यादिफ dragon fruit का उप्योग भूग बढ़ाने के लिए, skin and hair healthy रखने के लिए, हड़ियों और दातों के लिए, मस्तिस के लिए, तथा immunity बढ़ाने के लिए भी किया जा सकता है दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को like करें और आगे भी हमारी वीडियो आप तक पहुंचती रहें, इसके लिए हमारे चैनल को subscribe कीजे और हाँ, bell icon को भी प्रस कीजे जल्दी फिर मिलेंगे ऐसी किसी नई जानकारी के साथ तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और स्वास्त रहें बाबाई